प्रवास या Migration. प्रवास होता क्या है, प्रवास किसे कहते हैं? तो किसी स्थान विशेष से, यानी कि कोई स्थान है जहाँ पे लोग हैं वर्तमान में, उस स्थान विशेष से हट करके वो किसी दूसरे स्थान पे अगर चले जाते हैं निवास करने हेतु, यानी रहने के लिए एक स्थान को छोड़कर दूसरे स्थान पर जाना ही क्या है, प्रवास कहलाता है, Migration कहलाता है। क्योंकि मनुष्य एक गतिशील व क्रियाशील प्राणी है जो एक स्थान से दूसरे स्थान के लिए जाने में स्वयं सक्षम है, वो किसी के सहयोग की ज़रूरत नहीं है, बल्कि वो खुद ही संचरणशील है, वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा सकता है। तो जब वो स्वयं सक्षम है तो इतिहास के प्रारंभ से ही जनसंख्या का प्रवास होता रहा है, क्योंकि जब से मानव है तब से वो चल रहा है और हमेशा से चल रहा है, आज भी चल रहा है। तो अपनी विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए या अपनी ज़रूरतों को ध्यान में रखते हुए मानव एक स्थान से दूसरे स्थान पर निवास के लिए प्रवास करता है। ऐसा नहीं है कि हाँ वो सिर्फ निवास के लिए ही, कभी-कभी जॉब के लिए भी प्रवासी होते हैं, कहीं पे जाना है, जॉब करना है, काम करना है, इसके लिए भी वो प्रवास करते हैं। वो हम प्रवास के प्रकार में देखेंगे कितने प्रकार का होता है प्रवास। लेकिन मानव हमेशा से जब से इसका उद्भव हुआ है तब से ये प्रवास कर रहा है, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा रहा है। तो कह सकते हैं कि मानव इतिहास में जितना पुराना मानव का इतिहास है या मानवता का इतिहास जितना पुराना है, प्रवासन या Migration भी उतना ही पुराना है, ठीक है, उतना ही प्राचीन है <clears throat> जितना मानवता स्वयं में है। मानव का इतिहास जितना प्राचीन है उतना ही प्राचीन प्रवास का इतिहास है या Migration का इतिहास है, ठीक है। और ये बात सही भी है कि जब मानव संचरणशील है तो अपनी विभिन्न ज़रूरतों के लिए वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाता रहता है। तो देखते हैं कि प्रवास होता क्या है। एक सामान्य परिभाषा जो होती है ना, वो किसी स्थान विशेष से प्रवास, किसी स्थान विशेष से, ध्यान में रखिएगा इंपॉर्टेंट है, किसी अन्य स्थान विशेष पर, किसी अन्य स्थान विशेष पर निवास हेतु, यानी निवास करने के लिए, निवास हेतु स्थानांतरित होना ही क्या कहलाता है, प्रवास। निवास हेतु स्थानांतरित होना ही प्रवास कहलाता है।
यानी जब कोई व्यक्ति या कोई परिवार या कोई समाज एक स्थान से दूसरे स्थान पर चला जाए निवास करने के उद्देश्य से, तो फिर वो क्या होगा? प्रवासी होगा। अब इसको और छोटे में कर दे तो अपने स्वाभाविक निवास से अलग होना क्या कहलाएगा? प्रवास। अपने स्वाभाविक निवास से अलग होना, निवास से अलग होना प्रवास कहलाता है। बहुत छोटी बात है। देखिए, जनसंख्या जो है वो गतिशील है, विचारशील है, परिवर्तनशील है। अब जिसमें इतना परिवर्तन हमेशा होता रहता हो जनसंख्या में, उसके लिए कोई निश्चित अवधारणा काम नहीं करती है, कोई निश्चित परिभाषा नहीं हो सकती है। खासकर प्रवास के लिए तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि इसका नेचर जो है, प्रवृत्तियाँ हमेशा परिवर्तनशील होती रहती हैं। आज आप कह रहे हैं कि निवास के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना प्रवास है, भाई कल को निवास ना चेंज करे कोई, फिर भी पूरी फैमिली कहीं अलग ही रहती है, क्योंकि अब तो दूरियां लगभग समाप्त हो रही हैं धीरे धीरे, जैसे जैसे टेक्नोलॉजी और परिवहन के नए नए साधन आ रहे हैं। अब लोग अपने मूल स्थान को परमानेंटली छोड़ने के लिए थोड़ा सा बचते हैं। मातृभूमि है, उसके साथ वो इमोशनल अटैचमेंट होता है जन्म स्थान के साथ में, तो उसको छोड़ते नहीं है, लेकिन वो सारा का सारा काम बाहर जा कर के करते हैं। कभी कोई पूरी फैमिली बाहर रहती है, तो क्या उसको प्रवास में रखा जाए कि नहीं रखा जाए? तो जो सामान्य बात होती है कि जो डेमोग्राफिक है या जनसंख्या की जो संरचना होती है, जनसंख्या संरचना में जन्म दर, मृत्यु दर या प्राकृतिक वृद्धि दर, इन सब चीज़ों को हम ज्ञात करते हैं। तो अगर कोई व्यक्ति अपना निवास नहीं बदल रहा है तो इसका मतलब कि उसी क्षेत्र में भले ही वो देश दुनिया के किसी भी हिस्से में रहे, पर जहाँ का उसका निवास है उसकी जनसंख्या तो वहीं काउंट होगी। भाई अगर मैं उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूँ और मेरा निवास स्थान उत्तर प्रदेश है, मैं जा कर के महाराष्ट्र में परमानेंटली सेटल हो जाता हूँ, लेकिन निवास नहीं बदलता हूँ अपना, तो यहाँ दो कमियाँ हो रही हैं। पहली तो मैं उत्तर प्रदेश में हूँ नहीं, फिर भी यहाँ की जनसंख्या में मेरा नाम लिया जा रहा है। दूसरी बात कि महाराष्ट्र की में मेरा निवास नहीं है, तो वहाँ रहते हुए भी मैं उस जनसंख्या का हिस्सा नहीं बन पा रहा हूँ। तो यहाँ दोनों जगहों पर असमानता फैल रही है। यहाँ पे नहीं हूँ उसके बाद भी मुझे काउंट किया जा रहा है, वहाँ पे हूँ उसके बाद भी हमें काउंट नहीं किया जा रहा है। क्यों? क्योंकि हमने निवास नहीं बदला है अपना, लेकिन रह तो वहीं पे रहा हूँ। तो वहाँ की डेमोग्राफिक में उसके परिवर्तन में हमारा योगदान है, और यहाँ के डेमोग्राफी में यानी उत्तर प्रदेश की जनसंख्या में भी हमारा योगदान है। हम प्रभावित करते हैं, चाहे नकारात्मक करें या फिर सकारात्मक करें। तो जनसंख्या के मामले में कोई निश्चित परिभाषा नहीं हो सकती है, फिर भी विद्वानों ने कोशिश किया और एक परिभाषा ये निकाल कर रखा सामने, जिसे हम लोग पढ़ते हैं। तो विश्व में देखा जाए तो जनसंख्या का विकास, उसके वितरण प्रतिरूप के निर्धारण में प्रवास बहुत बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जैसे किसी क्षेत्र में अगर प्राकृतिक जनसंख्या मान लीजिए दस करोड़ है और बाहर से एक लाख लोग और आकर के वहाँ पे बस गए, वहाँ के वो मूल निवासी नहीं है लेकिन आकर के वहाँ पे रहने लगे, तो वहाँ का जो डेमोग्राफिक होगा उसको तो उन्होंने चेंज कर दिया। यही बात कही गई है कि विश्व में जनसंख्या विकास तथा उसके वितरण का जो इतिहास है उसमें प्रवास बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, Migration. मैंने आपको बताया था कि जनसंख्या वृद्धि में तीन तरह की वृद्धि होती है। एक तो वास्तविक वृद्धि होती है, एक प्राकृतिक वृद्धि होती है। तो जो प्राकृतिक वृद्धि होती है वहाँ के मूल निवासियों द्वारा ही जनसंख्या में जो वृद्धि की जाती है वही है। लेकिन जो वास्तविक वृद्धि है, वास्तविकता तो यह है कि बाहर से भी लोग आकर वहाँ बसे हैं, उनको भी काउंट किया जाए तो उनको उत्प्रवास या आप्रवासी कहा जाता है। तो जनसंख्या के वृद्धि और उसके वितरण में इनका बहुत बड़ा योगदान होता है, खासकर जनसंख्या वितरण में। किसी क्षेत्र की जनसंख्या में वृद्धि हो रही है, वितरण हो रहा है, तो उसमें जन्म दर और मृत्यु दर के अलावा कोई दूसरी दर है तो वो प्रवास है जो कि महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ठीक है, तो प्रवास आप समझे कि प्रवास क्या है। एक लाइन और भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं कि जनसंख्या प्रवास एक स्थान से दूसरे स्थान के लिए मानव गतिशीलता का परिणाम होता है। जनसंख्या प्रवास क्या है, एक लाइन और लिख लीजिए। तो जनसंख्या प्रवास एक स्थान से दूसरे स्थान पर, एक स्थान से दूसरे स्थान पर मानव गतिशीलता का क्या है, परिणाम है। मानव गतिशीलता का परिणाम है। यह भी परिभाषा के तौर पे आप दे सकते हैं कि जनसंख्या प्रवास क्या है, तो एक स्थान से दूसरे स्थान पर मानव गतिशीलता अर्थात मानव के द्वारा जाना या वहाँ बस जाना क्या है, उसी का परिणाम होता है कि जनसंख्या में प्रवास हुआ है। ठीक है, तो ये आप ध्यान में रखिएगा कि परिभाषाएं कभी-कभी एग्जाम में सीधा दे देती है और पूछती है कि इसकी सही परिभाषा क्या होगी, तो वहाँ पे करेक्शन के लिए कोई दिक्कत ना हो। अब प्रवास के लिए दो तरह के संचलन अर्थात गतियाँ, यानी जो प्रवास है उसकी दो प्रवृत्ति हो सकती है, दो तरीके से लोग जा सकते हैं, आ सकते हैं। वो दर, दो तरीके कौन से होंगे, या तो एक स्थान से वो किसी स्थान पर जाएंगे, भाई प्रवास गतिशीलता मानव की कैसी होगी, दो तरीके से हो सकती है। या तो वो एक <clears throat> किसी अन्य स्थान से किसी स्थान पर आए हैं, तो यहाँ आप देख लीजिए मानव प्रवास या संचलन दो तरीके से हो सकता है। नंबर एक, किसी स्थान पर आए हो जन, आई हो जनसंख्या, आई हुई जनसंख्या, इसे क्या कहेंगे? इसे बोलते हैं आप्रवास। और दूसरा हो सकता है कि किसी स्थान पर जनसंख्या गई हो, इसे क्या कहते हैं? उत्प्रवास, या किसी स्थान से। ये दोनों लाइन का मतलब समझ लीजिए, क्योंकि पूरे चैप्टर में ये सवाल मन में आता रहता है कि क्या कहेंगे। लाइन कहती है कि किसी स्थान पर आई हुई जनसंख्या, यानी जिस जगह पे प्रवासी आकर के बसे हैं। मान लीजिए कि दिल्ली से कोई बॉम्बे जाता है तो बॉम्बे में उसको क्या कहेंगे? बॉम्बे के लोग कहेंगे ये आप्रवासी है। क्यों? क्योंकि ये दिल्ली से आया है, ये बॉम्बे के लिए होगा, दिल्ली से आया है इसलिए ये क्या है? आप्रवासी है। लेकिन दिल्ली वाले क्या कहेंगे उस व्यक्ति को? कहेंगे कि ये दिल्ली से गया है इसलिए ये उत्प्रवासी है। बस इतना ही समझ लीजिए कि एक व्यक्ति जिस स्थान को छोड़ता है वहाँ के लिए वो क्या होता है? उत्प्रवासी। और जिस स्थान पे वो जाता है वहाँ के लिए आप्रवासी। ठीक, शब्द से ही समझ लीजिए, आप्रवासी मतलब आया है, उत्प्रवासी मतलब जा रहा है। ठीक है, ये आप समझ लीजिए। तो ये तो बातें हो गई जनसंख्या के प्रवास क्या होता है, और दो तीन परिभाषाएं हमने देखी। इसके बाद में अब एक सवाल बनता है कि जब व्यक्ति एक स्थान से दूसरे स्थान पर प्रवास करता है, आज यहाँ पे है कल वहाँ पर होगा, तो क्या इसका प्रभाव पड़ता है? इसका क्या प्रभाव पड़ेगा किसी क्षेत्र में जहाँ से वो जाएगा या फिर जहाँ पर वो, जहाँ से वो जा रहा है या जहाँ से उत्प्रवास कर रहा है या फिर जहाँ पे वो अप्रवास कर रहा है, इन दोनों जगहों पर वो क्या प्रभाव डालेगा, उसकी विशेषताएं क्या हैं। तो एक हेडिंग बना लीजिए, प्रवास की विशेषताएं। प्रवास की विशेषताएं। होगा क्या कि जब व्यक्ति एक जगह से दूसरी जगह पर जाता है तो फिर वो क्या-क्या प्रभाव डालता है, क्या उसकी विशेषताएं होती हैं। सबसे पहली विशेषता है कि सामाजिक परिवर्तन के लक्षण आपको दिखाई देंगे। ठीक है, तो सामाजिक परिवर्तन के लक्षण, इसका क्या मतलब है? सामाजिक परिवर्तन के लक्षण, देखिए प्रवास, ये प्रवास की विशेषता है सामाजिक परिवर्तन के लक्षण, अर्थात जब कोई समाज में परिवर्तन होता है, अच्छा या बुरा कोई भी परिवर्तन हो, तब प्रवास होता है। प्रवास का मतलब तब लोग स्थान छोड़ने के लिए बाध्य होते हैं या किसी नए स्थान पर जाकर के बसने के लिए बाध्य होते हैं। यानी अगर सामाजिक परिवर्तन हो रहा है या आर्थिक परिवर्तन हो रहा है तो ऐसी स्थिति में प्रवास होगा। जैसे किसी क्षेत्र में औद्योगिकरण हुआ है, तो औद्योगिकरण क्या है? समाज में एक परिवर्तन है, नगरीकरण, औद्योगिकरण। अगर औद्योगिकरण हो रहा है, औद्योगिकरण के लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो प्रवास होगा। कैसे? जहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है वहाँ पे जनसंख्या जा करके बसेगी। कारण क्या है कि उसको अच्छी सुख सुविधाएं और क्या चाहिए, रोजगार के अवसर चाहिए, खान पान अच्छा होना चाहिए, जीवन स्तर अच्छा हो, परिवहन अच्छा हो। तो वो अपने अच्छे भविष्य के लिए, अच्छी सुख सुविधा भोगने के लिए और रोजगार के अवसर प्राप्त करने के लिए जनसंख्या क्या करेगी, प्रवास करेगी उस क्षेत्र में जहां औद्योगिकरण हो रहा है। ठीक है, यानी औद्योगिकरण वाले क्षेत्र में जनसंख्या का क्या होगा, पुनर्वितरण होगा। तो ये आप ध्यान रखिएगा कि जब कभी ये जो प्रवास है, Migration है, ये सामाजिक परिवर्तन का सूचक भी है कि अगर सामाजिक परिवर्तन हो रहा है तो जनसंख्या का प्रवास होगा। किसी क्षेत्र में समाज में कुछ नकारात्मक परिवर्तन हो रहे हैं तो भी लोग उससे परेशान होकर के अलग जगह पे जाकर बसना पसंद करते हैं। जैसे कहीं पे बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े, मारपीट, युद्ध जैसी स्थितियां बनी हुई हैं तो भी लोग वहाँ पे जाते हैं। या गुंडा राज अगर आ गया तो वो भी एक सामाजिक परिवर्तन है, तो भी लोग वहाँ से प्रवास करेंगे। जैसे आज के डेट में देखा जाए तो बॉम्बे में फिल्म इंडस्ट्री किधर आ रही है, दिल्ली की तरफ शिफ्ट कर रही है, क्योंकि बॉम्बे में ये कुछ ज़्यादा ही हो गया है वसूली वाला काम। तो वहाँ पे सामाजिक परिवर्तन आ रहा है बॉम्बे शहर में। जब सामाजिक परिवर्तन हो रहा है तो वहाँ से फिल्म इंडस्ट्री क्या कर रही है, प्रवास कर रही है, दिल्ली में आ रही है। यहाँ पे अच्छी सामाजिक सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए वो अपना तामझाम कहाँ फैला रही है, दिल्ली की तरफ शिफ्ट कर रही है। यही कारण था कि कलकत्ता से जनसंख्या का प्रवास हुआ, इंडस्ट्री का प्रवास हुआ बॉम्बे में, बॉम्बे से फिर धीरे धीरे प्रवास होगा दिल्ली में। अब जब दिल्ली में ये स्थिति आ जाएगी सामाजिक परिवर्तन की, यहाँ पे अगर नकारात्मक परिवर्तन होगा तो जहाँ सकारात्मक परिवर्तन होगा वहाँ जाएंगे लोग, तो ये प्रवास होता रहेगा। दूसरा है जनसंख्या परिवर्तन की महत्वपूर्ण प्रक्रिया है। प्रवास क्या है? जनसंख्या परिवर्तन की महत्वपूर्ण प्रक्रिया है, ये भी एक विशेषता है। इसके तहत क्या होता है कि जनसंख्या वृद्धि एवं ह्रास दोनों संभव है। जनसंख्या में परिवर्तन आता है प्रवास के कारण। भाई किसी क्षेत्र से लाखों लोग निकल जाएं तो वहाँ की जनसंख्या बदल गई कि नहीं बदल गई? वहाँ का सेक्स रेशियो चेंज हो जाएगा, वहाँ की साक्षरता चेंज हो जाएगी, वहाँ का जनघनत्व चेंज हो जाएगा। ठीक उसी तरीके से जिस क्षेत्र में जाकर के ये बस जाएंगे, जहाँ पे ये अप्रवासी कहलाएंगे, उस क्षेत्र में भी जनसंख्या में परिवर्तन हो जाएगा अचानक से। तो ये क्या करते हैं, जनसंख्या परिवर्तन की एक प्रक्रिया होती है प्रवास। अगर ये कहीं पे हो रहा है ठीक ठाक तो जनसंख्या में चेंजिंग होता रहेगा। तीसरी विशेषता क्या है कि विशिष्ट योग्य व्यक्तियों का क्या हो रहा है, सदुपयोग होता है।
विशिष्ट योग्य व्यक्तियों का सदुपयोग। अगर प्रवास नहीं होता, प्रवास नहीं होता तो फिर जो विशेष क्षेत्र में स्पेशलाइजेशन रखते हैं, चाहे वो तकनीकी हो या स्वास्थ्य हो, अगर एक अच्छा डॉक्टर है तो प्रवास एक ऐसा कारक है जो ये निर्धारित करता है कि वो डॉक्टर किसी ऐसी जगह पे जाए, प्रवास करे जहाँ पे वो अपने करियर को और व्यवस्थित और बेहतर तरीके से बना सके। तो एक स्थान से दूसरे स्थान पर ये प्रवास के द्वारा ही संभव होता है कि एक डॉक्टर, इंजीनियर्स और जो विशेष होते हैं अपने आप में कुछ स्पेशल शक्तियाँ रखते हैं, जैसे कुछ विशिष्ट ज्ञान रखते हैं किसी फील्ड में, वो प्रवास के माध्यम से दूसरे क्षेत्रों में जाते हैं, उन्हें भी प्रवास कहा जाता है, ठीक है। और वहाँ पे उनकी योग्यता का सही सही उपयोग किया जाता है। कहते हैं ना कि कभी-कभी आप सुने होंगे कि भाई सामने वाला बहुत पढ़ा लिखा है और बहुत समझदार है, लेकिन उसका उपयोग नहीं कर पा रहा है समाज वहाँ का। क्यों नहीं कर पा रहा है? क्योंकि समाज पिछड़ा हुआ है। अब वो अकेला व्यक्ति इतना पढ़ा लिखा और बहुत सारी प्लानिंग उसके मन में है, लेकिन वो क्या कर सकता है? उसके नॉलेज का, उसके अनुभव का इस्तेमाल नहीं कर पा रहा है कोई। एक, एक रिसर्चर या एक पीएचडी धारक गांव के बच्चों को बुला करके पढ़ाए तो क्या उसके जो क्षमता है, क्या उसका सदुपयोग हो रहा है? नहीं हो पा रहा है, क्योंकि उसकी जो योग्यता है वो उसी यूनिवर्सिटी में ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट कैंडिडेट्स को ट्रेंड करने की क्षमता है उसकी, और उसे आप चार साल, पाँच साल, तीन साल के बच्चों के बीच में बैठा देंगे तो क्या वो अपनी क्षमताओं का पूर्ण उपयोग कर पा रहा है, या वो समाज उसकी क्षमता का उपयोग कर पा रहा है? नहीं हो पा रहा है। आप सुविधाएं नहीं दे पा रहे हो, तो वो ऐसे क्षेत्रों में जा कर के रहना चाहेगा जहाँ पे उसकी जो अपनी क्षमता है उसका सही सही इस्तेमाल हो सके, सही सही उसका उपयोग हो सके। तो प्रवास ये भी सुनिश्चित करता है, ठीक है। अगला है सांस्कृतिक प्रसारण का साधन है ये प्रवास। सांस्कृतिक प्रसारण का साधन। भाई जब एक व्यक्ति दूसरे स्थान पर, किसी स्थान से दूसरे स्थान पर जाएगा तो ऐसा तो है नहीं कि वो अपनी परंपरा, अपनी कल्चर्स को छोड़ कर जाएगा। अपनी परंपरा, अपनी संस्कृतियों और भी बहुत सारी चीज़ों को वो अपने साथ ले करके वो वहाँ से निकलता है। एक अच्छा उदाहरण आप देख लीजिए, संस्कृतियों की बात है, परंपराओं की बात है, तो बिहार में छठ पूजा को बहुत महत्व दिया गया है और अच्छा लगता है कि है भी वो महत्वपूर्ण इतना। लेकिन ये स्थानीय रूप से तो बिहार राज्य का ये त्यौहार है, लेकिन बिहार से लोग यूपी में, यूपी के लोग बिहार में, बिहार से लोग महाराष्ट्र में, यानी देश के हर हिस्से में बिहार के लोग हैं। और जहाँ भी वो हैं, परिवार सहित जहाँ भी वो प्रवास किए हैं, छठ पूजा वो वहाँ मनाते हैं।
यानी जिस राज्य में, जिस हिस्से में छठ पूजा का कोई नामो निशान नहीं था, आज वहाँ भी छठ पूजा का उत्सव बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। तो वो सिर्फ इसलिए क्योंकि संस्कृतियों का आदान प्रदान हो रहा है, परंपराओं का आदान प्रदान हो रहा है, त्योहारों का आदान प्रदान हो रहा है। किसके माध्यम से? लोगों के माध्यम से, कि उस क्षेत्र में रहने वाले लोग जा करके किसी और क्षेत्र में रह रहे हैं, लेकिन अपने कल्चर्स को छोड़ कर नहीं गए हैं, वो उसे ले करके गए हैं और वहाँ पे वो उसका प्रचार कर रहे हैं, प्रसारण कर रहे हैं। अब उस क्षेत्र से कोई जा करके बिहार में बसा है अगर, तो वो अपने क्षेत्र की परंपरा और त्योहारों को लेकर गया है, है कि नहीं? तो संस्कृतियों का आदान प्रदान होता है, दो लोग आपस में मिलते हैं तो वो उनके कल्चर्स को सीखते हैं, वो उनके कल्चर्स को सीखते हैं। तो ये जो संस्कृति है, परंपरा है या सामाजिक त्यौहार हैं, इन सब का क्या होता है? आदान प्रदान होता है। किसके माध्यम से? प्रवास के माध्यम से। मैं यहाँ छोटा एग्जाम्पल दिया हूँ, लेकिन फॉरेन में भी आप देखेंगे तो विदेशी कल्चर का भारत में आना, भारतीय कल्चर का विदेशों में प्रचार होना, ये सब आम बात है। शहरी कल्चर का ग्रामीण कल्चर में जाके समावेश होना, ग्रामीण कल्चर का शहरी कल्चर में आके मिलना, तो क्या है ये? ये संस्कृति, परंपरा, इन सब का क्या है? एक मिश्रण है जो कि प्रवास से संभव हो पा रहा है। ठीक है, तो ये जनसंख्या की विशेषताएं हैं, प्रवास की विशेषताएं हैं कि अगर प्रवास होता है किसी क्षेत्र से या किसी क्षेत्र में, ये दोनों शब्द याद रखिएगा, किसी क्षेत्र से अर्थात कहीं से कोई निकल रहा है, किसी क्षेत्र में इसका मतलब किस, कहीं पर कोई जाके बस रहा है, तो इन दोनों स्थितियों में प्रवास होता है और इसकी क्या विशेषताएं हैं, क्या गुण होते हैं प्रवास में, ये चीज़ आपने सीखा। अगली क्लास में हम प्रवास के कारणों पर चर्चा करेंगे कि को कौन से कारण हैं जिसकी वजह से लोग अपना घर द्वार छोड़ते हैं, जिससे वो भावनात्मक रूप से जुड़े होते हैं। उन कारकों पे हम चर्चा अगली क्लास में करेंगे। Thank you.